आज मैं आपको इस वीडियो में haryana board के 10वीं कक्षा के छात्रों का 25 सितंबर 2024 को विज्ञान विषय का अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि half yearly exam का जो पेपर होगा इसकी तैयारी के लिए लेटेस्ट क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन के ऊपर आधारित यानी कि 60 नंबर का विज्ञान विषय का पूरा क्वेश्चन पेपर दिखाऊंगा और उसको सोल्व करवाऊंगा। और विज्ञान के अलावा जो आपके क्वेश्चन पेपर आएंगे वो 80 नंबर के आएंगे, क्योंकि haryana board ने क्वेश्चन पेपर डिज़ाइन के अंदर इस साल बदलाव कर दिया है। और इस क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि विज्ञान विषय का आपका क्वेश्चन पेपर किस तरह का आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि मैं आपको अपने चैनल पर haryana board के half yearly exam के सभी सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर और उनके सॉल्यूशन उपलब्ध कराऊंगा ताकि आप अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। अब क्वेश्चन पेपर देखते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, half yearly assessment यानी कि अर्धवार्षिक परीक्षा का ये क्वेश्चन पेपर है। सितंबर 2024 के एग्जाम के लिए 10वीं कक्षा का है, विज्ञान विषय का है। 60 नंबर का क्वेश्चन पेपर आएगा और 3 घंटे का टाइम मिलेगा आपको क्वेश्चन पेपर सोल्व करने के लिए। और सबसे पहले खंड ए के अंदर भौतिक विज्ञान के क्वेश्चन आएंगे और सबसे पहले एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे। पहला क्वेश्चन है भौतिक विज्ञान के अंदर दर्पण का सूत्र क्या है, तो दर्पण का सूत्र है ऑप्शन सी जो है इसका आंसर है। दूसरा क्वेश्चन देखें, गहरे समुद्र के जल के नीले रंग का क्या कारण है, यानी कि समुद्र का जो जल है वो नीले रंग का दिखाई देता है, इसके पीछे क्या कारण है, तो आंसर है इसका ऑप्शन सी प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, यानी कि प्रकाश का जो प्रकीर्णन है उसकी वजह से समुद्र का जो जल है वो हमें नीला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, तारे प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते प्रतीत होते हैं, यानी कि जो तारे हैं वो हमें वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, प्रकाश अपवर्तन को परिभाषित करें। आंसर देखें, प्रकाश की किरण का एक पारदर्शक माध्यम से दूसरे पारदर्शक माध्यम में गुजरते हुए में से गुजरते हुए अपने पथ से विचलित होना प्रकाश अपवर्तन कहलाता है। यानी कि जो प्रकाश की किरण है जब वो एक पारदर्शक माध्यम से दूसरे पारदर्शक माध्यम में से गुजरती है तो वो अपने पथ से विचलित हो जाती है, यानी कि हट जाती है, और इस विचलन को ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। उसके बाद पांचवा क्वेश्चन देखें। पांचवा क्वेश्चन जो है अभिकथन और कारण वाला है, और इस तरह के क्वेश्चन हरियाणा, haryana board के अंदर पिछले साल से ही आने शुरू हुए हैं, क्योंकि हरियाणा, haryana board ने पिछले साल सीबीएसई बोर्ड के पैटर्न को फॉलो किया था। अभिकथन के अंदर पूछा गया है आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, और कारण के अंदर है वायु के कारण सूर्य के नीले प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन ए है, ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, तारे क्यों टिमटिमाते हैं? आंसर देखें, किसी तारे का टिमटिमाना उसके प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है, क्योंकि जब प्रकाश की किरण जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो मुड़ जाती है। जैसा कि ऊपर बताया गया था कि प्रकाश की जो किरण है यानी कि सूर्य की जो किरण है, जब वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम के अंदर जाती है तो वो अपने पथ से मुड़ जाती है, और जिसके कारण, जिसका कारण है यानी कि ये जो किरण मुड़ती है उसके पीछे कारण ये है कि वायुमंडल के अंदर पाई जाने वाली विभिन्न परतें, यानी कि वायुमंडल के अंदर जो है हवा की अलग-अलग परतें हैं, परत हैं, इसी वजह से हमें तारे टिमटिमाते हुए हुए दिखाई देते हैं। यानी कि जो हवा की जो परतें हैं, कभी कोई परत जो है सघन है, यानी कि हवा के अंदर जो कण है अगर वो ज़्यादा नज़दीक है, यानी कि अगर परत सघन है तो वहाँ से जो प्रकाश की किरण है वो कम परिवर्तित होगी, और जहाँ पर कणों के बीच पर यानी कि हवा के अंदर जो कण है उनके बीच गैप अधिक होगा तो वहाँ प्रकाश जो है कम परावर्तित होगा। तो इसकी वजह से कभी ज़्यादा कभी कम होने की वजह से ही प्रकाश जो तारे हैं हमें वो चमकते हुए दिखाई देते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखें, सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी वस्तुओं को सुस्पष्ट नहीं देख पाते, यानी कि जो हमारी नॉर्मल आँखें हैं वो 25 सेंटीमीटर से नज़दीक अगर कोई वस्तु रखी होती है तो उसको साफ-साफ नहीं देख पाती है, तो उसके पीछे कारण क्या है? आंसर देखें, सामान्य आँख के अभिनेत्र लेंस, लेंस की फोकस दूरी, यानी कि जो हमारी आँखें हैं इसका जो अभिनेत्र लेंस है इसकी जो फोकस दूरी है उसको 25 सेंटीमीटर से कम नहीं किया जा सकता। यानी कि जो लेंस की हमारे आँख की जो हमारे आँख का जो लेंस है उसकी फोकस दूरी को 25 सेंटीमीटर से कम नहीं किया जा सकता। यदि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को 25 सेंटीमीटर से कम किया जाता है तो आँखों पर तनाव बढ़ेगा, यानी कि दबाव बढ़ेगा आँखों के ऊपर, और वस्तु धुंधली दिखाई देगी। इसलिए सामान्य नेत्र 25 सेंटीमीटर से निकट रखी यानी कि पास रखी हुई वस्तुओं को सुस्पष्ट यानी कि साफ-साफ नहीं देख पाते हैं। यानी कि 25 सेंटीमीटर से नज़दीक जो हम हमारी आँखों के सामने वस्तु रखी होगी तो वो हमें साफ नहीं दिखाई देगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, निम्न की परिभाषा दो, प्रकाश का विक्षेपण और वर्णक्रम। आंसर देखें, प्रकाश का विक्षेपण प्रिज्म में से यानी कि जो प्रिज्म है उसमें से गुजरने पर श्वेत प्रकाश सात रंगों में विभाजित हो जाता है, यानी कि जब सफ़ेद प्रकाश को प्रिज्म में से गुजारा जाता है तो जो सफ़ेद प्रकाश है वो सात रंगों की पट्टी में बट जाता है और इस विभाजन को ही प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं।
उसके बाद है वर्णक्रम। प्रिज्म में से गुजरने पर श्वेत प्रकाश के विक्षेपण द्वारा प्राप्त सात रंगों की पट्टी वर्णक्रम या स्पेक्ट्रम कहलाती है। यानी कि जब प्रिज्म में से जब सफ़ेद रंग की जो किरण है वो गुजरती है तो जब सात रंगों का जो पट्टी बनती है, सात रंगों की उस पट्टी को ही वर्णक्रम या स्पेक्ट्रम कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी वस्तु अवतल दर्पण के वक्रता के अंदर सी पर तथा मुख्य फोकस एफ के मध्य स्थित है। यानी कि कोई वस्तु जो है अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र सी तथा मुख्य फोकस एफ के मध्य यानी कि बीच में स्थित है। इस वस्तु की स्थिति बतानी है, साइज बताना है और प्रकृति को रेखा चित्र के द्वारा समझाएँ। तो पहले मैं आपको इसका जो रेखा चित्र है वो दिखा देता हूँ। तो इस क्वेश्चन का जो रेखा किरण आरेख है, जो रेखा चित्र है वो इस तरह का बनेगा। अब मैं आपको आंसर दिखाता हूँ। आंसर देखें, जब वस्तु सी तथा एफ के मध्य हो, मुख्य अक्ष के समानांतर एक किरण एडी दर्पण से परावर्तन के पश्चात एफ से गुजरती है, दूसरी किरण एई परावर्तन के पश्चात सी में से गुजरती है। तो इस प्रकार बना प्रतिबिंब सी, सी से परे बनेगा, वस्तु आकार में वस्तु से बड़ा होगा और वास्तविक एवं उल्टा होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अवतल दर्पण द्वारा वस्तु की निम्नलिखित स्थितियों के लिए बने प्रतिबिंबों का वर्णन करें। तो ये पाँच नंबर वाला क्वेश्चन है। आंसर मैं आपको दिखा देता हूँ। एक्सप्लेन अगर करूँगा पाँच नंबर वाले क्वेश्चनों को तो वीडियो ज़्यादा बड़ी बन जाएगी। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है ये। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन था इसके अंदर उसका आंसर है ये। जो एक एक नंबर वाले हैं, दो नंबर वाले और तीन नंबर वाले क्वेश्चन मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। उसके बाद है प्रतिबिंब के गुण, ये तीसरे क्वेश्चन का आंसर है। उसके बाद चौथा क्वेश्चन, और उसके बाद है पांचवा। उसके बाद इसके चॉइस में भी एक क्वेश्चन आएगा और दोनों में से कोई एक आपको करना होगा एग्जाम के टाइम पर। यहाँ पर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोनों ही क्वेश्चन आपको तैयार करने चाहिए। और दूसरा क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है, मानव नेत्र की संरचना तथा कार्यविधि का वर्णन करो। तो आंसर मैंने यहाँ पर लिख दिया है और यहाँ पर देख सकते हैं आप, मानव नेत्र की संरचना में कई भाग होते हैं। जैसे मानव नेत्र में कॉर्निया होता है, आइरिस होता है, पुतली होती है, लेंस होता है, रेटिना होता है, श्वेत पटल होता है। पटेल लिखा हुआ ये पटल आएगा यहाँ पर। तो इन सब के बारे में यहाँ पर एक्सप्लेन कर दिया है।
उसके बाद यहाँ पर बताई गई है मानव नेत्र की कार्य प्रणाली कैसे कार्य करती है। उसके बाद है खंड ब रसायन विज्ञान। इसका पहला क्वेश्चन देखें रसायन विज्ञान का, एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे इसमें भी। एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एक्स का नाम है, तो इसका नाम है ऑप्शन बी कॉपर। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, कोई विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, इसका संभावित पीएच का मान होगा, तो इसका आंसर है ऑप्शन बी यानी कि चार। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और टार्टरिक अम्ल का मिश्रण है, यानी कि इन दोनों के मिश्रण से टार्टरिक अम्ल और बेकिंग सोडा के मिश्रण से बेकिंग पाउडर बनता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से क्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है, तो आंसर आएगा बुझा हुआ चूना। उसके बाद अगला क्वेश्चन है फिफ्टीन, अभिकथन और कारण वाला है। तो अभिकथन में है दही एवं खट्टे पदार्थों को पीतल एवं तांबे के बर्तनों में नहीं रखना चाहिए, और कारण के अंदर बताया गया है दही एवं खट्टे पदार्थों में अम्ल होता है जो धातु के बर्तनों के साथ क्रिया करके उसमें उसे उन्हें विषायुक्त बना देता है। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सत्य हैं तथा आर ए की सही व्याख्या है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। तो आंसर मैंने यहाँ पर नीचे लिख दिया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्थर के रंग को क्यों नहीं बदलती है? तो आंसर देखें, जल के न होने के कारण शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस एच धनायन धनात्मक आयन उत्पन्न नहीं करती है, अतः यह अम्लीय अभिलक्षण को प्रदर्शित नहीं करती, इसलिए शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्थर का रंग नहीं बदलती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम व रासायनिक सूत्र लिखिए। तो इसका रासायनिक नाम ये है और रासायनिक सूत्र ये है और रासायनिक नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीटाइट्रेट हाइड्रेट। और इसका जो प्रयोग है टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के काम आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, और मूर्तियां और बुत बनाने में काम आता है, जो पुतले होते हैं उनको बनाने में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, विरंजक चूर्ण के चार उपयोग लिखें। तो आंसर देखें, इसका उपयोग वस्त्र उद्योग व कागज उद्योग में किया जाता है, यानी कि विरंजन चूर्ण जो है इसका उपयोग वस्त्र यानी कि कपड़ा उद्योग में और का-, कागज उद्योग में होता है। इस, इसका उपयोग पेयजल यानी कि पीने का जो पानी, पानी है उसको रिगा-, रोगाणु मुक्त यानी कि रोगों से मुक्त करने के लिए भी इसका प्रयोग होता है।
इसका उपयोग क्लोरोफॉर्म के निर्माण में भी किया जाता है। उसके बाद है रासायनिक उद्योगों में उपाचायक के रूप में भी इसका प्रयोग होता है। और उसके बाद है ऊन को सिकुड़न रहित, यानी कि ऊन के अंदर जो सिकुड़न है उससे बचाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, पाँच नंबर वाला क्वेश्चन है, उन वियोजक अभिक्रियाओं के एक एक समीकरण लिखिए जिसमें ऊष्मा, प्रकाश एवं विद्युत के रूप में ऊर्जा प्रदान की जाती है। तो आंसर मैंने यहाँ पर लिख दिया है, नीचे आप देख सकते हैं। उसके बाद इसके भी चॉइस में क्वेश्चन आएगा और क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकते हैं पाँच नंबर वाले कि एक क्वेश्चन उसमें से दो नंबर का हो और एक क्वेश्चन आएगा तीन नंबर का। तो इस तरह के भी पाँच नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर दो नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है, अम्लीय वर्षा क्या है, इसके हानिकारक प्रभाव लिखिए। आंसर देखें, वायु में उपस्थित नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड वर्षा के जल के साथ मिलकर नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल बनाते हैं। वर्षा के जल के साथ जब यह अम्ल पृथ्वी पर नीचे आते हैं तो इस वर्षा को अम्लीय वर्षा कहते हैं। इसका पीएच मान जो है 5.6 से कम होता है। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि हवा के अंदर जो मौजूद है यानी कि जो उपस्थित है नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, जब वर्षा के जल के साथ मिलकर यानी कि पानी जब बारिश होती है तो बारिश के पानी के साथ मिलकर ये दोनों जो हैं जब पृथ्वी पर आते हैं तो इसको ही जो है अम्लीय वर्षा कहते हैं। और इसका जो पीएच मान है वो है 5.6। और इसके जो हानिकारक प्रभाव है यानी कि इसके इससे हानि क्या होती है, अम्लीय वर्षा के कारण नदी, तालाब आदि का जल अम्लीय होने के कारण जलीय जीवों जैसे मछली आदि पर बुरा प्रभाव पड़ता है। यानी कि नदी और तालाब का जो पानी होता है इससे अम्लीय हो जाता है और इसकी वजह से जो जलीय जीव है या जैसे कि मछली है उसके ऊपर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है और मछली की मृत्यु तक भी हो सकती है इस वजह से। उसके बाद दूसरा कारण बताया है, इसके कारण मृदा अम्लीय हो जाती है, यानी कि पानी में गिरता है तो पानी अम्लीय हो जाता है और मिट्टी के ऊपर गिरता है तो मिट्टी यानी कि मृदा जो है अम्लीय हो जाती है और जिसके कारण मिट्टी की जो उपजाऊ शक्ति है वो कम हो जाती है। अम्लीय वर्षा के कारण अनेक ऐतिहासिक स्मारक यानी कि जो प्राचीन स्मारक स्मारक है जैसे कि ताजमहल है, उसका जो संगमरमर का जो पत्थर है उसके पीले पड़ने का कारण यही है। भवन तथा मूर्तियों का संरक्ष संसारण होता है। तो इस वजह से जो है ऐतिहासिक जो स्मारक है, भवन है, जो मूर्तियां हैं उनको हानि पहुंचाने का काम जो है अम्लीय वर्षा करती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है धावन सोडे के तीन उपयोग लिखो तथा बेकिंग सोडा के उपयोगों की सूची बनाएं।
आंसर देखें, धावन सोडा के तीन उपयोग। धावन सोडा का उपयोग कांच, साबुन तथा कागज़ उद्योग में किया जाता है। वॉशिंग पाउडर के घटक के रूप में भी इसका प्रयोग होता है और जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। उसके बाद है बेकिंग सोडा के उपयोग। बेकिंग पाउडर के घटक के रूप में बेकरी में इसका प्रयोग होता है। सोडा एसिड अग्निशामक यंत्र में इसका प्रयोग होता है और आमाशय में अम्लता को दूर करने के लिए भी प्रति अम्ल के रूप में इसका उपयोग होता है। उसके बाद है जीव विज्ञान के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है इसके अंदर, कवक में बीजाणु द्वारा जनन होता है, तो इसका आंसर है पहले क्वेश्चन का ऑप्शन डी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है मस्तिष्क उत्तरदायी है, तो ये है इसका आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी चीज़ों के लिए, यानी कि सोचने के लिए मस्तिष्क का प्रयोग सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए और शरीर के संतुलन को बनाने के लिए, इन सभी के लिए मस्तिष्क उत्तरदायी है। उसके बाद है पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है, तो ये है भोजन के वहन के लिए, यानी कि पौधों के अंदर भोजन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में फ्लोएम काम आता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है किस अंतःस्रावी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, तो आंसर आएगा पीयूष ग्रंथि को। उसके बाद अगला क्वेश्चन है अभिकथन और कारण वाला, तो इसके अंदर अभिकथन में है क्लोन किसी जीव की संतान होती है जो अलैंगिक जनन से बनती है। उसके बाद है कारण, क्लोन में अपने जनकों की समान डीएनए प्रतिवर्ती होती है, तो इसका भी जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है पाचन क्रिया में लार एवं पित्त रस के कार्यों का वर्णन करें। आंसर देखें, सबसे पहले है लार के कार्य, यानी कि मुंह के अंदर जो लार होती है उसके क्या कार्य हैं। आंसर देखें, लार में टाइलिन नामक एंजाइम होता है, यानी कि जो हमारी लार होती है उसके अंदर टाइलिन टाइलिन नाम का जो है एंजाइम होता है जो स्टार्च को शर्करा में परिवर्तित कर देता है, यानी कि स्टार्च को शर्का शर्करा में बदल देता है। उसके बाद है लार भोजन में उपस्थित हानिकारक सूक्ष्म जीवों को भी मारता है, यानी कि जब हम भोजन चबाते हैं तो मुंह के अंदर जो लार होती है उसके द्वारा जो भोजन के अंदर हानिकारक सूक्ष्म जीव होते हैं उनको मारा जाता है, मारने का भी काम करती हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन इसके अंदर अगला है पित्तरस के कार्य बताएं। तो अग्नाशय रस में उपस्थित एंजाइमों की क्रिया के लिए पित्तरस माध्यम को क्षारीय बनाता है। यह वसा के बड़े बड़े टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है, इसे वसा का इमल्सीकरण कहते हैं।
क्वेश्चन है, अग्र मस्तिष्क के क्या कार्य हैं? तो आंसर देखें, अग्र मस्तिष्क के कार्य, अग्र मस्तिष्क दो भागों से मिलकर बना है, यानी कि जो हमारे सामने का मस्तिष्क है वो दो भागों से मिलकर बना है, प्रमस्तिष्क और घ्राण पिंड। तो इसके निम्न कार्य हैं। पहला है देखने, बोलने, सुनने तथा स्मरण का केंद्र, यानी कि इसका ही जो अग्र मस्तिष्क है, मस्तिष्क है, इसकी वजह से ही हम देख पाते हैं, बोल पाते हैं, सुनने का और याद रखने की जो चीज़ें हैं, ये सारी एक्टिविटी जो है अग्र मस्तिष्क इनके लिए उत्तरदायी है। उसके बाद है प्रमस्तिष्क घ्राण ज्ञानेंद्रियों के आवेग को प्राप्त करता है। इसके अलावा अग्र मस्तिष्क जो है हमारी विभिन्न ज्ञानेंद्रियां हैं उनके कार्यों को नियंत्रित करने का भी काम करता है। उसके बाद हमारे विचार, अनुभव, क्रियाएं तथा गतियां सभी इसके द्वारा नियंत्रित होती हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, विभिन्न गर्भ निरोधक युक्तियां कौन सी हैं, जनन स्वास्थ्य में इनका क्या महत्व है? आंसर देखें, विभिन्न गर्भ रोधक नियुक्तियां यानी कि युक्तियां, पहला है रोधिका, दूसरी है रासायनिक विधि, तीसरी है शल्यक्रिया विधि और तीसरी है अंतरा गर्भाशय गर्भ निरोधक यंत्र। जनन स्वास्थ्य में गर्भ निरोधक युक्तियों का महत्व, यदि स्त्री लैंगिक परिपक्वता धारण करने के पश्चात भी मानसिक रूप से गर्भ धारण करने के लिए तैयार नहीं है तो इसका जनन स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है, इसलिए गर्भ निरोधक युक्ति अपनाना बहुत आवश्यक है। उसके बाद है गर्भ निरोधक की युक्तियां न अपनाने से यौन संबंधी रोग भी उत्पन्न हो सकते हैं, जैसे कि एड्स है, सिफिलिस है, गैनोरिस है आदि। ये सभी बीमारियों के नाम हैं। इन रोगों का स्त्री जनन स्वास्थ्य पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है, अतः गर्भ निरोधक युक्तियों को अपनाना बहुत ही आवश्यक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान होने वाली विभिन्न घटनाओं का वर्णन कीजिए। आंसर देखें, वह प्रक्रम जिसमें हरे पौधे वायु से सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड तथा मृदा से खनिज लवण एवं जल लेकर सूर्य के प्रकाश में अपना भोजन बनाते हैं, उसे प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो यहाँ पर यह बताया गया है इस प्रक्रम यानी कि इस प्रक्रिया के अंदर जो पौधे होते हैं वो हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं तथा मृदा यानी कि मिट्टी से खनिज लवण और जल प्राप्त करते हैं। उसके बाद सूर्य के प्रकाश में अपना भोजन बनाते हैं और इस प्रक्रिया को जो है प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान निम्नलिखित घटनाएं होती हैं। तो पहली है क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करना, यानी कि क्लोरोफिल जो है प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करने का काम करता है। उसके बाद है प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना, यानी कि प्रकाशीय जो ऊर्जा है उसको फिर रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित यानी कि बदला जाता है। उसके बाद जल अणुओं का हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में अपघटन, और उसके बाद है कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन। उसके बाद क्वेश्चन आएगा पाँच नंबर का, मानव हृदय की कार्य प्रणाली का वर्णन कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इसके अंदर चित्र बनाना है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन का आंसर नहीं लिखा है। और इसके चॉइस में जो क्वेश्चन है वो देखें, पादप हार्मोन क्या है, दो पादप हार्मोनों के उदाहरण दीजिए। आंसर देखें, पादप पौधों में उपस्थित वे रासायनिक पदार्थ जो पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य करते हैं पादप हार्मोन कहलाते हैं। यानी कि पौधों के अंदर उपस्थित रासायनिक पदार्थ जो पौधों में नियंत्रण और समन्वय का कार्य करते हैं उनको पादप हार्मोन कहते हैं। ऑक्सीन, जिबरेलिन, साइटोकाइनिन आदि पादप हार्मोन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वायवीय और अवायवीय श्वसन में अंतर कीजिए, कुछ जीवों के नाम लिखिए जिनमें अवायवीय श्वसन होता है। आंसर देखें, पहले है वायवीय श्वसन। तो पहला पॉइंट है वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, यानी कि जो वायवीय श्वसन है उसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसकी उपस्थिति में होता है ये। उसके बाद यह क्रिया कोशिका द्रव्य एवं माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में संपन्न होती है, यानी कि जो वायवीय श्वसन है ये कोशिका द्रव्य के अंदर और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों के अंदर होता है। इस क्रिया में ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यानी कि ग्लूकोज जो है उसका पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। और इस क्रिया से CO2 तथा जल बनता है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और जल बनता है। और इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से 38 एटीपी ऊर्जा निकलती है। उसके बाद है अवायवीय श्वसन। अवायवीय श्वसन, श्वसन जो है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है, यानी कि ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती। यह क्रिया केवल कोशिका द्रव्य में संपन्न होती है, यानी कि अवायवीय श्वसन जो है केवल कोशिका द्रव्य में होता है। इस क्रिया में ग्लूकोज का अपूर्ण ऑक्सीकरण होता है, यानी कि पूर्ण ऑक्सीकरण नहीं होता, अपूर्ण होता है ग्लूकोज का ऑक्सीकरण। और इस क्रिया में अल्कोहल तथा CO2 तथा लैक्टिक अम्ल बनते हैं। और इस क्रिया में ग्लूकोज के एक अणु से 2 एटीपी ऊर्जा निकलती है। और अवायवीय श्वसन करने वाले जीव के नाम बताने थे, तो जीव हैं ईस्ट तथा कुछ बैक्टीरिया। ये उदाहरण है अवायवीय श्वसन करने वाले जीवों के। तो ये था आपका दसवीं कक्षा का विज्ञान विषय का half yearly exam का क्वेश्चन पेपर और उसका सॉल्यूशन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।